तो न्यू गेमिंग मॉनिटर की जो है हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं आज। आप I hope आपको वीडियो पसंद आए। अगर पसंद आता है तो फटाफट लाइक मार देना और नीचे कमेंट करके ज़रूर लिखना वीडियो आपको कैसे लगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है और आप पूछना चाहते हैं इस मॉनिटर के बारे में कुछ या कोई और गेमिंग मॉनिटर के बारे में तो आप नीचे लिख सकते हैं, मैं आपको ज़रूर वहाँ पर रिप्लाई करूँगा। तो ये जो आज हम मॉनिटर अनबॉक्स करने वाले हैं ये है एल का ultra gear gaming monitor 27 inch और इसका मॉडल नंबर है G L six five zero F। तो पहले तो मैं इसको अनबॉक्स कर लेते हैं, पहले हम इसको रिमूव कर लेते हैं। आज थोड़ा जल्दी जल्दी मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए जो क्वालिटी है वीडियो की उतनी अच्छी नहीं रहेगी और इसलिए मैंने नाइफ भी भाई किचन वाला यूज़ कर लिया है। तो पहले तो इसको निकाल देता हूँ भाई, मैं ये रह गया क्योंकि इसको निकाले बिना ही आगे फटेगा नहीं। और ये इसका वारंटी कार्ड है, मीन्स वारंटी कार्ड तो नहीं है, एक्चुअली बिल है जो हमने अमेजोन से परचेज़ किया था। ओके, तो इसको साइड करके निकालता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि इस बॉक्स के अंदर क्या है। फिर हम बात करेंगे इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में और फिर मैं आपको बताऊंगा इसमें आपको ये मॉनिटर लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। और थोड़ा सा गेम प्ले भी हम चेक करेंगे कि ये कितने हर्ट्स पे जो है आपको रिफ्रेश रेट जो है मिल जाएगा इस मॉनिटर के साथ, और पूरी डिटेल जो हम चेकआउट करेंगे। तो पहले तो उसको निकाल देते हैं बॉक्स को और चेक करते हैं इस बॉक्स के अंदर हमको क्या क्या मिलने वाला है। ओके ओके तो बॉक्स हमने ओपन कर लिया, अब देखते हैं इसके अंदर क्या है। ओके ओके तो बहुत बढ़िया पैकिंग है इसकी। फिलहाल स्क्रीन इन्होंने ऊपर ही रखी, स्क्रीन है नीचे की तरफ। और यहाँ पे हमको दिख रहा है एक इनका स्टैंड, वैसा टाइप का जो इनका स्टैंड है, बहुत ही बढ़िया स्टैंड होता है एलजी के। अगर आपने कभी एलजी का मॉनिटर आपने यूज़ किया होगा तो कुछ ही एक मॉडल्स में जो है काफ़ी अच्छे स्टैंड आते हैं, लेकिन कुछ एक मॉडल्स में काफ़ी ख़राब स्टैंड आते हैं, जिसके बारे में भी आपको बताऊँगा। और वो स्पेशली फोर के जो इनका आता है, जो यू एल फाइव हंड्रेड का मॉडल है, उसमें एक स्टैंड बहुत ही ख़राब है। मतलब वो फुली फेयर फोर के मॉडल है, लेकिन स्टैंड बहुत ही ख़राब दिया उन्होंने उस वाले मॉडल में। ओके, तो ये स्टैंडर्ड कुछ तो मुझे पैकिंग दिख रही है, कुछ एक एसेसरीज हैं और मुझे नीचे ये तो I think wire जो हैंडल करने का होगा उनका वायर को वो है, और ये पावर कॉर्ड है, और ओके स्टैंडर्ड पावर कॉर्ड है जिसके साथ में इसका अडेप्टर था जो हमने साइड में रख दिया, और ये डिस्प्ले पोर्ट केबल है। ओके, तो एक डिस्प्ले पोर्ट केबल हमको यहाँ मिली है, लेकिन इसके साथ में कोई भी H D M I cable हमको नहीं मिली है। और ये इसका स्टैंड है, काफ़ी हैवी स्टैंड है ये वैसे तो, लेकिन लगने के बाद अब देखते हैं। वैसे तो मॉनिटर कितना हैवी है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। ये स्टैंड अगर बहुत ज़्यादा हैवी है that means monitor भी काफ़ी अच्छा खासा हैवी होने वाला है। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शन है, सीडीज़ हैं, और ये I think ये क्या है हम बाद में चेकआउट करेंगे। ये जितने भी इंस्ट्रक्शन मैनुअल है इनकी इनको बाद में देखेंगे। इसको फिलहाल हम साइड में रख देते हैं और फटाफट अनबॉक्स करते हैं कहाँ पे है हमारा मेन। ये है हमारी स्क्रीन, और मैं अकेला ही वीडियो बना रहा हूँ फिलहाल। अकेला इन द सेंस कि मैंने कहीं पे भी माउंट नहीं किया अपना कैमरा, में फिलहाल मोबाइल से ही शूट कर रहा हूँ, तो मुश्किल जाएगा ऐसा उठाना। तो मैं थोड़ा सा उठाने की ट्राई करता हूँ, बस अब गिर ना जाए, बस यही पिन भी ख़राब हो सकते हैं, कुछ कह नहीं सकते, तो गिरना नहीं चाहिए फिर हम। ओके, तो ये काफ़ी बड़ा मॉनिटर है 27 इंच के हिसाब से। अगर आप पहले कर्व्ड कोई अगर मॉनिटर यूज़ कर रहे होंगे, उसके बाद अगर आप इसको यूज़ करोगे तो ये आपको बहुत ही ज़्यादा बड़ा दिखेगा और काफ़ी अच्छा है, बहुत बड़ा दिख रहा है। मैं पीछे भी चेक कर लेते हैं ना, पीछे क्या है इसके।
ओके, तो ये फायर रिंग दिख रही है, लेकिन ये एग्जैक्टली फायर रिंग है नहीं, मीन्स इसके पीछे कोई भी ऐसी आपको लाइटिंग वाइटिंग नहीं दिखने वाली है। इनका एक लोगो टाइप समझ लीजिए, हमेशा से ऐसा ही यूज़ करते हैं एलजी वाले, तो वो हैं। तो इसके पीछे आपको एक डीपी इन पोर्ट दिख जाएगा, दो एचडीएमआई पोर्ट दिख जाएंगे। ये एचडीएमआई पोर्ट जो है 2.0 पे हैं, तो बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन है कि 2.1 वाले अगर प्ले स्टेशन 5 आप लेते हो तो क्या इस पर रन करेगी? जी हाँ, बिल्कुल रन करेगी। प्ले स्टेशन ने अनाउंस किया है कि जितने भी 2.1 और 2.0 वाले जो उनके H D M I cords हैं या H D M I ports हैं, वहाँ पे ऑफकोर्स 100% जो है प्ले स्टेशन 5 रन करेगी। लेकिन उसके ऊपर बाद में आते हैं, पहले आते हैं इस को असेंबल कर लिया जाए पहले। तो ये इसका जो है स्टैंड है और ये फुली मैग्नेटिक स्टैंड भी है। अगर आपको कुछ नहीं करना पड़ता, इसमें कोई स्क्रू आपको नहीं लगाना पड़ेगा, आपको सिर्फ इसको पीछे से होल्ड करके लगाना है और आप आसानी से जो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये तो उसकी स्टैंडर्ड है, जो मतलब स्टैंडर्ड जो इसकी एसेसरीज होती हैं जिसे आप असेंबल करते हो, तो ये तो हम करते रहेंगे। अब बात करते हैं थोड़ी सी मॉनिटर के बारे में। तो मैंने आपको कहा था कि एलजी का ये मॉनिटर है, एलजी का अल्ट्रा गियर का गेमिंग मॉनिटर है, जिसका नंबर है G L six fifty F dash B. तो ये बहुत ही बढ़िया गेमिंग मॉनिटर है, 27 इंच में आपको आता है और वन फोर्टी हर्ट्ज में जो है इसका 140 हर्ट्ज़ का जो है आपको रिफ्रेश रेट इसमें मिलेगा। और मोस्ट लेकिन 140 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको एचडीएमआई से वो नहीं मिलने वाला है। आपके, आपको उसके लिए जो है आपका डिस्प्ले पोर्ट ही यूज़ करना पड़ेगा। डिस्प्ले पोर्ट अगर आप यूज़ करते हो तो ही आप जो है 144 हर्ट्ज़ का जो है रिफ्रेश रेट ले सकते हैं। और मोस्टली जो गेमिंग मॉनिटर रहते हैं, आप रहते तो बहुत सारे हैं जो 60 एफ पी एस पे भी आपको मिल जाएंगे, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि जो कॉम्पिटिटिव गेम खेलते हैं या फिर आप मल्टी प्लेयर्स गेम खेलते हो, ऐसी गेम्स जहाँ पे कि फर्स्ट पर्सन शूटर गेम्स होती हैं, जहाँ पे कॉम्पिटिटिव गेम रहती है, जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं, यानी कि बहुत सारी चीज़ जैसे एफ पी एस होने की वजह से आपको थोड़ा सा एडवांटेज रहता है। अगर आपका हर्ट्स ज़्यादा हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला आपका मॉनिटर है तो आपको गेमिंग एक्सपीरियंस थोड़ा अलग मिलने वाला है नॉर्मल रिफ्रेश रेट से। तो ये ऑलरेडी 140 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट के साथ आता है और उसका जी सिंक कॉम्पिटेबल है, जी सिंक और फ्री सिंक दोनों ही इसमें आपको मिल जाएंगे, कोई इशू नहीं। अगर आप ए एम डी या एनवीडिया कोई भी ग्राफिक कार्ड यूज़ करते हो दोनों पे ये कॉम्पिटेबल है। तो और उसके साथ जो है इसमें एच डी आर टेन की फैसिलिटी जो आपको अवेलेबल है। मैं H D R full H D R के बारे में तो नहीं बोलूँगा, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छा एच डी आर है इसका। तो ये देखिए मैंने इसको खड़ा कर दिया और इसमें सबसे बढ़िया इसको जो स्टैंड है वो बहुत अच्छा है। इसको आप जो है थोड़ा बहुत टिल्ट भी कर सकते हो, अप डाउन तो आप ऑफकोर्स बहुत अच्छे तरीके से करते हो, बहुत डाउन भी कर सकते हो, बहुत अप भी कर सकते हो, नो इशू। आप इसको लैंडस्केप मोड में भी रख सकते हो अगर आप चाहते हो, थोड़ा टिल्ट भी कर सकते हैं। तो काफ़ी आराम से ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि जी सिंक फ्री सिंक दोनों इसमें अवेलेबल हैं, तो ये हमने फाइनली इंस्टॉल कर दिया है। तो फिलहाल तो मैं आपको दिखाता हूँ इसके बारे में और इसमें क्या क्या मोड है। तो इसके नीचे जो आपको सेंटर में दिख रहा है, यहाँ पे इसका मेन जो है जॉयस्टिक है, जहाँ से आप पूरी चीज़ें चेंज कर सकते हैं। तो सेटिंग में आते हैं, ये देखिए 140 हर्ट्ज़ ऑन है, फ्री सिंक इसका ऑन है और मोशन ब्लर भी आपको मिल जाएगा, फास्ट रिस्पॉन्स टाइम है और एच डी आर फिलहाल ऑफ है। तो ये इतने सारे मोड इस पे हैं जो भी आपको कंफर्टेबल लगता है आपके अकॉर्डिंग आपको उसको सेट कर सकते हो। अगर आप उसमें चाहता हो थोड़े, आप चाहते हो कि थोड़ा सा कलर कॉम्बिनेशन उसमें चेंज करना है तो आप वो भी कर सकते हो। लेकिन एक बात इंपॉर्टेंट है, जब भी आप फ्री सिंक ऑन करोगे और उस टाइम पे अगर आप फ्री सिंक ऑन है तो आपका मोशन ब्लर जो है वो ऑन नहीं रह सकता है। कोई भी एक टाइम पे आप एक ही चीज़ को ऑन जो है कर सकते हो।
तो ये थोड़े से किसी न किसी में रहते ही हैं इश्यूज, वो मैं थोड़े से प्रोज और कॉन्स भी आपको बता दूंगा इसके साथ ही। और दूसरा एच डी एम आई के पोर्ट जो दो हैं, अगर आप मान लीजिए प्ले स्टेशन 4 को भी यूज़ करते हो, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हम एक ही मॉनिटर में दो चीज़ें या तीन चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो। जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हो आप। अगर आपने आपका पीसी जो है वो डी पी पोर्ट से यूज़ किया हुआ है, आपने आपकी पी एस फोर जो है H D M I cord से यूज़ की हुई है, तो आपको सिर्फ यहाँ पे सिंपली आना है, प्लग करना है और वहाँ से आपको जो आपका इनपुट है उसको चेंज कर देना है, तो आप फ्रीली आराम से जो है आप चेकआउट कर सकते हो उसमें दूसरे। और गेमर मोड भी यहाँ शॉर्टकट है, साथ में आप हेडफोन जैक की जो आवाज़ है यहाँ से आप पीछे हेडफोन अगर कनेक्ट करते हो तो आप इस जॉयस्टिक से ही जो है अपने हेडफोन की वॉइस जो है कम ज़्यादा जो है आराम से कर सकते हो विदाउट एन इशू। तो अब देखते हैं इसका जी सिंक को भी हम अनेबल कर देते हैं। बहुत सारे लोगों को नहीं पता जी सिंक कैसे अनेबल करते हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको जाना है सीधा सेटिंग में। और पहले मैं दिखा दूँ कितने में चला, मैं मैं आपको डिस्प्ले करके दिखा देता हूँ। एडवांस स्केल सेटिंग में जाएंगे हम, एडवांस डिस्प्ले सेटिंग, और थोड़ा सा ख़राब आ रहा है लेकिन मैं थोड़ा सा कर देता हूँ आप लोगों के लिए जूम। तो देखिए फिलहाल तो मैंने आपको पहले कहा कि ninety twenty ten eighty P का पिक्सल वाला मतलब रेजोल्यूशन वाला जो है ये मॉनिटर है, ये फोर के नहीं है ना ही टू के है, लेकिन ये वन फोर्टी थ्री हर्ट्ज़ के पास मेरे पास चल रहा है, जबकि मेरा graphic card ten fifty T I है, मतलब बहुत लो है मेरा ग्राफिक कार्ड, लेकिन फिर भी उसके साथ भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस जो आपको दे देगा। आ, मेरा ऐसा मानना है कि बेसिकली अगर आप यूज़ कर रहे हो तो एटलीस्ट टेन सेवेंटी आपने ग्राफिक कार्ड जो यूज़ करना चाहिए। ओवरऑल ये मॉनिटर काफ़ी अच्छा है। मैं अगर आप चाहते हैं प्ले स्टेशन 5 के लिए बजट वाला टेन एटी पी फुल वाला लेना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए। तो ये जी सिंक का मैं आपको दिखाता हूँ। आपको आना है आपके एनवीडिया कंट्रोल पैनल में, और कंट्रोल पैनल में आपको आप सबसे पहले तो एडवांस थ्री डी सेटिंग में जाना है आपको, और वहाँ पे जो एक ऑप्शन रहता है एडवांस थ्री डी वाला उसको ऑन कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे आना है सेट जी सिंक का। मेरा ऑलरेडी एनेबल है तो मैं आपको यहाँ नहीं दिख पाऊँगा, तो ये देखिए मैंने एनेबल कर दिया था इसको पहले। तो ये इसकी जी सिंक की सेटिंग है। और अब मैं थोड़ा सा आपको इसमें गेम प्ले भी दिखाता हूँ, कितने एफ पी एस जो है ten eighty P, ten eighty P के इस मॉनिटर में आपको मिल जाएंगे, और टेन मेरा जो कार्ड है जो सिर्फ टेन फिफ्टी टी आई है उसके साथ आपको कितने एफ पी एस जो मिल जाएंगे। फिलहाल जो है मेरा मॉनिटर काफ़ी अच्छा है, उसके अकॉर्डिंग जो है मेरा पी सी उतना अच्छा नहीं है, लेकिन अगर आप इसमें चाहता हूँ कि अगर आप ऐसा कोई मॉनिटर ढूंढ रहे हो जो आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ पे चलाएगा और काफ़ी सारी चीज़ें जो है उस पर कर सकते हैं और अच्छे कम से कम सौ से ऊपर एफ पी एस मतलब पबजी वगैरह जैसी गेम में अगर आप लेना चाहते हो तो आपको ग्राफिक कार्ड I think ten seventy के ऊपर तो रखना चाहिए, जी टी एक्स टेन सेवेंटी। फिलहाल मैं सी एस गो आपको दिखा देता हूँ। सी एस गो के साथ जो है आप कितने एफ पी एस वहाँ पे ले सकते हैं, ऊपर राइट कॉर्नर में आपको एफ पी एस दिख जाएंगे। तो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन ये भी था कि प्ले स्टेशन 5 के लिए हमने कौन सा जो है मॉनिटर लेना चाहिए, तो मैं इसके लिए आपको एक कंक्लूजन देना चाहूँगा कि पी एस फाइव के लिए अगर आपका बजट थोड़ा सा अच्छा है और अगर आप और मॉनिटर थोड़े से इससे थोड़ी और हाई रेंज में जा सकते हो, यानी कि ट्वेंटी फाइव से अबव अगर आप जा सकते हो तो आपको बहुत सारे अच्छे ऑप्शन मिल जाएंगे। लेकिन, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि वो जितने भी मॉनिटर रहेंगे, जितने भी मॉनिटर थर्टी थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड के बीच में आएंगे फोर के मॉनिटर्स, तो उसमें जितने भी मॉनिटर रहेंगे उनको आप सिर्फ सिक्सटी फ्रेम पर सेकंड के साथ ही चला सकते हो, और वो भी मुझे लगता है कि डी वे पोर्ट के साथ अगर आप जाते हो तो ही जा सकते हो, अदरवाइज़ आपको थर्टी एफ पी एस का ही वहाँ पे जो है मिलने वाला ऑप्शन ज़्यादा नहीं मिलने वाला है। अगर बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन रहते हैं कि क्या टेन एटी पी जो वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ पे जो मॉनिटर है, क्या वो मॉनिटर आपको प्ले स्टेशन 5 पे 120 हर्ट्ज़ के ऊपर गेमिंग करवाएंगे? जी हाँ, बिल्कुल करवाएंगे। ये मॉनिटर ऑलरेडी 144 हर्ट्ज़ के ऊपर जो है रिस्पॉन्स है, इसका मतलब 144 हर्ट्ज़ पे जो है ये मॉनिटर वर्क करता है। तो आराम से ये प्ले स्टेशन 5 की किसी भी गेम को, जो गेम सपोर्टेड होगी 120 हर्ट्ज़ पे, उसको आराम से जो है रन कर देगा। देखिए 4K monitor और इन मॉनिटर को जो आप कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल अगर आपका बजट थोड़ा सा शॉर्ट है, अगर आपको लगता है कि मैं इतने मनी जो है स्पेंड नहीं करना चाहता एक 4K monitor के ऊपर, या अभी उतना बेटर ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है, तो मेरा ऐसा मानना है कि आप थोड़े दिन रुक जाइए। जैसे ही प्ले स्टेशन 5 जो है मार्केट में सभी लोगों के लिए अवेलेबल हो जाएगी, तो उसी के साथ मॉनिटर्स में भी थोड़ी अपग्रेड आपको जो है मिल जाएगी। और जैसे ही मॉनिटर में अपग्रेड आ जाएगी मॉनिटर्स में, तो 144, अगर आप कोई भी 4K monitor ले रहे हो तो मेरा ऐसा मानना है कि आपने 60 FPS पे उसको नहीं लेना चाहिए। आपने उसको 144 हर्ट्ज़ के ऊपर ही 4K monitor अगर आप परचेस करते हो तो आने वाले टाइम में जितने भी आपके प्रॉब्लम रहेंगे वो सभी सॉर्ट आउट हो जाएंगे, because आपको फिर नया मॉनिटर खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि अभी ज़्यादातर गेमों को जो है प्ले स्टेशन 5 ने अनाउंस नहीं किया कि 120 पे ही चलेगी, मोस्ट ऑफ द 60 FPS पे चलेगी, लेकिन फ्यूचर के हिसाब से आपने ये सोचना चाहिए। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। मिलते हैं आपसे next time, till then bye bye.